नमस्कार, आपका स्वागत है Tiwari Academy में। कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है जहाँ भी हैं वहाँ पर खूब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बेहतरीन होंगे और कर रहे होंगे खूब सारे मज़े हमेशा की तरह। आज हम क्या बात करने वाले हैं बच्चों? आज हम बात करने वाले हैं आपकी कक्षा एक के लिए, यानी क्लास वन के लिए, जो हिंदी की पाठ्यपुस्तक है उसके अंतर्गत आने वाले अध्याय 16 की। और इसमें एक आनंदमयी कविता है हमारे लिए, जिसको पढ़ के बड़ा आनंद आएगा। और इसका नाम क्या है कविता का? कविता का नाम है जन्म दिवस पर पेड़ लगाओ। ये तो बहुत अच्छी बात है भाई, पढ़कर ही आनंद आ गया। इससे अच्छी क्या बात हो सकती है कि हम अपने जन्म दिवस पर पौधे लगाएं, पेड़ लगाएं और फिर उसका ध्यान रखें, है ना? तो अब देखिए इस कविता को पढ़ते हैं और देखते हैं कितना मज़ा आता है। तो पढ़ना शुरू करते हैं। मैं एक एक लाइन पढ़े पढ़ता हूँ ध्यान से, आप सुनिएगा। लिखा है, जन्म दिवस पर पेड़ लगाओ, हरा भरा संसार बसाओ। अब आप तो जानते ही हैं बच्चों कि अगर हम जन्म दिवस पर पेड़ लगाने लगेंगे, हम सब अपने अपने जन्मदिन पर अगर एक एक पेड़ लगाएंगे और उसका ध्यान रखेंगे तो क्या होगा? ये जो पूरा संसार है ये हरा भरा हो जाएगा। सही कहा ना मैंने? तो इसीलिए यहाँ पे ऐसा लिखा है बच्चों। आगे लिखा है जन्म दिवस पर पेड़ लगाओ। तो अगर इसे एक लय में पढ़ा जाए, कविता को थोड़ा गा के पढ़ना चाहिए, तो लिखा है जन्म दिवस पर पेड़ लगाओ, हरा भरा संसार बसाओ, जन्म दिवस पर पेड़ लगाओ। अब देखो आगे क्या लिखा है, हरियाली से है खुशहाली। अगर हरियाली है तभी तो खुशहाली है बच्चों। आपको पता है ना, पेड़ पौधे हमें कितना कुछ देते हैं। खाने के लिए भोजन भी हमें पेड़ पौधों से ही मिलता है, फल के रूप में। सुगंध भी हमें पेड़ों से ही मिलती है, फूल के रूप में। और हम सांस लेते हैं ना, तो हवा भी हमें शुद्ध जो है वो पेड़ों से ही मिलती है बच्चों। तो लिखा है हरियाली से है खुशहाली, सुंदरता मन हरने वाली। और आपको तो पता ही है कि जब मैदान हरा भरा होता है ना, तब कितना अच्छा लगता है देखने में। तो बस इसीलिए लिखा है यहाँ पे, पेड़ों और प्रकृति का नाता जैसे हो बच्चों की माता। और आप तो जानते हैं ना बच्चों, ये जो प्रकृति है इससे पेड़ों का नाता हमसे कुछ इसी तरह से है जैसे हम बच्चे हैं और प्रकृति हमारी माँ है। आगे लिखा है फूल और फल तुम पाओ, जन्म दिवस पर पेड़ लगाओ। और अगर आपको भी फूल चाहिए, फल चाहिए, तो बस अपने जन्म दिवस पर पेड़ लगा दीजिए। है ना बहुत ही अच्छी कविता भाई। मुझे तो पढ़ कर के, मुझे पढ़ के बहुत आनंद आया और आपको भी सुन के आनंद आया होगा, मुझे पूरी उम्मीद है।
अब हम आते हैं बच्चों इस कविता के सबसे रोचक हिस्से पर, जिसमें हम प्रश्न और उत्तरों को करने वाले हैं। तो देखिए अभी हल करते हैं बच्चों। अब यहाँ पे लिखा है बातचीत के लिए, तो चलिए बातचीत करते हैं हम। पहला प्रश्न है, आप अपना जन्मदिन कब मनाते हैं? तो बच्चों मैंने यहाँ जवाब लिख दिया है कि मैं अपना जन्मदिन 28 अगस्त को मनाता हूँ। कितने अगस्त को? 28 अगस्त को। ठीक है बच्चों, आगे लिखा है बच्चों कि आप अपने जन्मदिन पर क्या-क्या करते हैं? तो मैंने जवाब में लिखा है, मैं अपने जन्मदिन पर बड़ों से आशीर्वाद लेता हूँ। मुझे उम्मीद है बच्चों आप भी लेते होंगे। आशीर्वाद लेना तो बहुत अच्छी बात है, हमेशा अपने बड़ों की हर बात माननी चाहिए और उनका आशीर्वाद भी लेना ही चाहिए। आगे लिखा है, उस दिन सुबह स्नान करके नए कपड़े पहनकर मंदिर जाता हूँ, शाम को केक काटता हूँ। ठीक है, अगला प्रश्न है बच्चों कि कविता में जन्मदिन पर क्या करने के लिए कहा गया है? तो जवाब है, कविता में जन्मदिन पर एक पेड़ अवश्य लगाने के लिए कहा गया है। तो एक पेड़ तो लगाना ही है बच्चों, ठीक है ना। अब आगे लिखा है क्या कि क्या होता अगर सभी अपने जन्म दिवस पर पेड़ लगाते? तो देखिए मैंने जवाब में लिखा है, अगर सभी अपने जन्म दिवस पर पेड़ लगाएंगे तो पेड़ों की संख्या बहुत बढ़ जाएगी, जिससे प्रदूषण में कमी आएगी, हमारा पर्यावरण भी संतुलित बना रहेगा, आनंद आएगा। सही कहा ना मैंने? ठीक है, अब आगे अगले प्रश्न पर आते हैं। लिखा है, सभी जन्म दिवस पर स्वच्छता के कार्य करते। क्या होगा अगर सभी अपने अपने जन्मदिन पर स्वच्छता के काम करने लग जाएंगे? तो देखिए मैंने जवाब में लिखा है, यदि सभी जन्म दिवस पर स्वच्छता का कार्य करेंगे तो हमारा गांव, शहर, मोहल्ला सभी स्वच्छ हो जाएंगे। बच्चों हमें पूरी दुनिया की जिम्मेदारी नहीं लेनी, हमारे ऊपर सिर्फ हमारी जिम्मेदारी है। अगर हम सभी लोग अपनी अपनी जिम्मेदारी को अच्छे से निभाएंगे, कहीं पर कचरा नहीं करेंगे, साफ सफाई बनाए रखेंगे, अच्छे से पढ़ाई करेंगे, बड़ों का आशीर्वाद लेंगे, तो फिर हमारा जो देश है, हमारी जो दुनिया है, वो अपने आप बहुत सुंदर हो जाएगी। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पे ऐसा लिखा है कि हमारा गांव, शहर, मोहल्ला सब स्वच्छ हो जाएंगे अगर सभी अपने अपने जन्मदिन पर स्वच्छता का ध्यान रखेंगे और एक एक पेड़ लगाएंगे। अब आगे लिखा है बच्चों कि पता कीजिए और लिखिए कि इनका जन्मदिन कब आता है, जैसे दादा का, नाना का, आपके दोस्त का, दादी का और नानी का। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया है, आप भी अपनी जानकारी लिखिएगा। दादा का लिखा 5 अक्टूबर, दादी का लिखा 24 मई, नाना का लिखा 12 जनवरी, नानी का लिखा 16 अगस्त, रोहित का 2 मार्च, अमन का 24 अगस्त, राजेश का 3 नवंबर और मयंक का 8 मार्च। ठीक है, इस तरह से। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं इस वाले प्रश्न की। ये लिखा है बच्चों, यहाँ पे लिखा है शब्दों का खेल। पहले प्रश्न पर लिखा है समान लय वाले शब्द खोज कर लिखिए जिनकी लय समान हो। लय का मतलब क्या होता है बच्चों? जो बोलने में एक जैसे सुनाई देते हैं। जैसे कि लिखा है फल, तो इसके जैसे बोलिए जल, बोलिए जल, तो जैसा फल वैसा जल। फिर बोलिए माता, बोलिए तो माता, बहुत अच्छे। अब माता के साथ में एक शब्द और जुड़ गया, खाता, बोलिए खाता। इसके बाद में है फूल, बोलिए फूल। उसके साथ में है मूल, बोलिए मूल। फिर है हरियाली, बोलिए बच्चों हरियाली। उसके साथ में लिख दीजिएगा पराली, पराली, बिल्कुल। तो ये एक जैसे सुनाई देने वाले शब्द हैं, समान लय वाले शब्द, ठीक है। अब आते हैं बच्चों अगले प्रश्न पर, जो है सही शब्द से वाक्य पूरे कीजिए। तो पहला प्रश्न है, माली ने धरती में क्या बोया? बीज की चीज। तो बच्चों माली ने धरती में बीज बोया। क्या बोया? बीज। फिर है बड़े प्यार से उसमें क्या डाला? जल की फल। आपको क्या लगता है बच्चों, माली पौधों में क्या डालता है? फल डालता है कि जल डालता है? बिल्कुल सही जवाब, बड़े प्यार से उसमें जल डाला। माली जल डालता है, है ना, फल तो उसे पेड़ देते हैं। फिर है छोटा सा नन्हा सा क्या उगाया? पौधा की सौदा। तो जवाब है छोटा सा नन्हा सा पौधा उगाया। बोलिए मेरे साथ, पौधा। भाई वाह, बहुत अच्छे। अब इसके बाद में अगला प्रश्न क्या है बच्चों? पेड़ों के नाम खोजकर लिखिए। इस बॉक्स में पेड़ों के नाम दिए हुए हैं और हमें खोज कर लिखने हैं। देखिए मैंने खोज लिए, पीपल, अशोक, नीम, बेर, इमली और आम। सही किया ना मैंने? बिल्कुल। तो इस तरह से पेड़ों के नाम खोजकर हमें यहाँ पर लिखने थे। मुझे उम्मीद है आपको बड़ा मज़ा आ रहा होगा ये प्रश्न को हल करते समय। फिर अगला प्रश्न हमारे सामने है बच्चों, प्रश्न क्रमांक चार, अपने घर के आसपास के चार पेड़ों के नाम लिखिए। अब मैंने मेरे घर के पास के चार पेड़ों के नाम तो बच्चों यहाँ पे लिख दिए हैं, आप भी अपने घर के पास के चार पेड़ों के नाम ज़रूर लिखिएगा। मैंने देखिए कौन से नाम लिखे हैं। मैंने लिखा है आम, नारियल, लीची और अमरूद। भाई मैं बहुत ही अच्छी जगह रहता हूँ जहाँ पे नारियल और लीची का पेड़ एक साथ उगता है, पता है आपको। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए मैं करता हूँ आपको नमस्कार, क्योंकि जल्दी मुलाकात होगी अगले वीडियो में फिर एक बार।